दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ झटपट बनने वाली उड़द दाल की पुलाव। उसके लिए आधा कटोरी उड़द दाल, एक कटोरी चावल ले, फिर दो प्याज काट ले, दो से तीन बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची काट ले, एक टमाटर काट ले, दो गड्ढी प्याज काट ले। चलिए आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। कुकर में दो चम्मच तेल डालें, एक चुटकी हींग डालें, आधा ची आधा टीस्पून जीरा डालें, जो खड़े मसाले होते हैं वो डालें, तेज़पत्ता डालें, दो से तीन लाल मिर्चा को तोड़ के डाल लें। सभी खड़े मसाले को दो मिनट के लिए भून लें। अब इसमें दो गड्ढी प्याज को डाल के प्याज को सुनहरा भूरा कलर में भून लें। अब इसमें दो टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट को डाल के लहसुन अदरक पेस्ट को प्याज के साथ अच्छे से भून ले। लहसुन अदरक पेस्ट को दो मिनट के लिए भून ले। अब इसमें उड़द भिगोया हुआ उड़द दाल को डालो और ये चावल और को धुल के उड़द दाल और चावल को डाल के प्याज के साथ अच्छे से भून ले। ये जितना पानी है ना वो पानी अच्छे से जल जाए। अब इसमें एक चम्मच नमक डालें, नमक अपने स्वाद अनुसार डालें और फिर चावल दाल को दो मिनट के लिए भून लें। अब इसमें दो कटोरी पानी डालेंगे, क्योंकि हमने एक कटोरी चावल लिया था तो पानी दो कटोरी डालेंगे। अब इसमें एक बड़ा साइज़ का टमाटर और दो से तीन लंबे में कटा हुआ हरी मिर्ची को डाल ले। अब इसमें एक चम्मच देसी घी डाल के सभी चीज़ को अच्छे से मिक्स कर ले और पानी में नमक चेक कर ले कि सही है कि नहीं। अब कुकर का ढक्कन बंद करके दो सीटी दे। दो सीटी देने के बाद ये कुकर का ढक्कन खुल गया। ये देखिए कितना जल्दी instant urad dal की खिली खिली पुलाव अब बनकर तैयार है। गर्मा गर्म उड़द दाल की पुलाव को आप किसी भी ग्रेवी वाली सब्जी के साथ खाइए या टमाटर की चटनी के साथ खाइए या ऐसे आप रफली भी खाएंगे ना, ये पुलाव जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है प्लीज़ कमेंट कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो please like, share, comment and subscribe to my channel. Please support me guys. मैंने इसको आलू और सोयाबीन की सब्ज़ी के साथ बना के खाया है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Please support me guys. Thank you for watching my video. Bye bye.